सबसे पहले बात करते हैं अमेजन जंगल में पाई जाने वाले रहस्यमई पेड़ों के बारे में वैसे तो इस जंगल में पेड़ पौदों की लाखों करोडों प्रजातियां पाई जाती हैं इन में से कुछ पेड़ पौदे सामाने होते हैं तो कुछ अत्यांत जहरी ले ये तो सामाने सी बात है इतना बड़ा और खतरनाक जंगल है तो जहर सी बात है कि उसमें पाई जाने वाले पौदे भी खतरनाक ही होंगे लेकिन दिल्चस्प तो ये है कि इस जंगल में कुछ ऐसे पेड़ भी मौझूद है जो वोकिंग ट्री के नाम से मसूर है अगर आप फिल्में देखने के शौकीन है तो आपने कई फिल्मों में अक्सर देखा होगा कि पेड़ पौधे अचानक चलने लगते हैं लेकिन क्या पेड़ केवल फिल्मों में ही चलते हैं तो ऐसा नहीं है पेड़ हकीकत में भी चलते हैं और ये हम नहीं बलकि अमेजन जंगल में कई सालों से खोज कर रहे वैज्ञानिक कहते हैं अमेजन जंगल में खोज कर रहे वैज्ञानिकों का ये मानना है कि इस जंगल में कुछ पेड़ ऐसे भी हैं जो चलते हैं लेकिन ये हॉलिवूड की किसी साइफाई मूवी जैसे नहीं चलते बलकि इनके चलने की स्पीड काफी स्लो होती है ऐसे पेड़ों पर वैज्ञान आप से आगे की ओर फैलने लगती हैं और पीचे वाली जड़य नस्ट रोती जाती हैं इस वज़ए से यह पेड़ अपने इसतान से थोड़ा आगे हो जाता है ये प्रक्रिया एक या दो दिन में नहीं होती बलकि इस प्रक्रिया में 3-4 महीने लगते हैं और इस वज़े से इन पेड़ों को walking tree कहा जाता है ये पेड़ काफी जहरीले होते हैं सोध करताओं के अनुसार ये पेड़ केवल अमेजन जंगल में ही पाई जाते हैं अब हम अमेजन जंगल में कुछ ऐसे पेड़ों के बारे में जानेंगे इन पेड़ों को आदम खोर पेड़ कहा जाता है ये पास सुनने में आपको जरूर अजीब लगेगी कि आखिर कोई पेड़ मास कैसे खा सकता है लेकिन ये सच है लेकिन अमेजन जंगल में इनकी कुछ ही प्रजातियां पाई जाती है अब सोचने वाली बात ये है कि अमेजन जंगल में आदम खोर जैसे पेड़ हो सकते है तो फिर और कितनी खतरनाक खतरनाक चीज़ें इस जंगल में मौजूद हो सकती